Hello and welcome to skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो हमारी जीके की जो सीरीज़ है भाई वो लगातार चल रही है और मुझे ऐसा लगता है कि अच्छी चल रही है। बाकी आपके व्यूज़ और कमेंट्स या लाइक्स है ना, ये सब चीज़ें बताएंगे कि कैसी चल रही है। तो लेसन नंबर थर्टीन और फोर्टीन जो है हमारे हेडक्वार्टर्स, अलग-अलग संस्थाएं, ऑर्गेनाइजेशंस, उन सबसे रिलेटेड हैं। तो भारतीय संस्थानों के बारे में हम बात कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लेसन नंबर फोर्टीन की बात करेंगे, जिसमें हम इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स की बात करेंगे या फिर इंटरनेशनल जो है हमारे आ, क्या बोलते हैं उनको, इंटरनेशनल जो हमारी संस्थाएं हैं उनसे रिलेटेड जो है हम लोग बात करेंगे। आ, उससे पहले मैंने सोचा कि यहाँ पे इंक्लूड कर लेते हैं हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज़ें और सीधा फिर आप लोगों को वन लाइनर एक तरीके से देखने को मिलेंगे। तो ये लेसन नंबर फोर्टीन है हमारा। इसमें हम अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय या फिर इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स हैं। इसमें आप लोग कुछ एक मैंने ले लिया है लूसेंट से और कुछ एक आप लोग जो है थोड़ा सा और इंक्लूड कर लेना इधर उधर से, ठीक है, क्योंकि एक ही बुक से सारी चीज़ें कवर नहीं होती हैं भाई, ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक ही बुक से सारी चीज़ें कवर हो जाएं, ठीक है। कुछ मैं आपसे क्वेश्चंस करूंगा, उसके बारे में आप लोग भी बताओगे। और दूसरी बात यहाँ पे क्या होगी, इम्पोर्टेंट बात क्या होगी, क्योंकि ये करंट अफेयर्स से भी रिलेटेड मुद्दा रहता है कि इस समय पे इनके हेड कौन हैं। ये वाला लास्ट पार्ट में भी था ये मुद्दा और इस पार्ट में भी रहेगा। तो सबसे पहले और सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारी आ, संस्था आती है ना, वो यूएनओ आती है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशंस। इसके बारे में जितना पढ़ोगे उतना ही कम है, ठीक है। इसके बारे में ये खूब दे रखा है यहाँ पे, ये मैंने लूसेंट से लिया है। इसके बारे में आप लोग यहाँ पे देख लेना और पढ़ लेना। और इसकी जो छः भाषाएं हैं ना, ऑफिशियल छः लैंग्वेज हैं, उनमें से दो कामकाजी लैंग्वेज हैं जिनको काम के रूप में लेके आया जाता है। जब भी काम किया जाता है तो इन दो लैंग्वेज में किया जाता है, फ्रेंच और इंग्लिश में। और चार इसकी सहायक एक तरीके से लैंग्वेजेस आप बोल सकते हो, लैंग्वेज बोल सकते हो, ठीक है। प्रत्येक का अपना डे भी होता है, ठीक है। ये वाली मतलब इसमें भी पूरा नहीं दिया हुआ है। फिर यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है इसकी, यूएनओ की, इसकी अलग अलग छः बॉडीज़ हैं, उनके आ, मतलब हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं, उनका इस समय पे प्रमुख कौन है, उनके मेंबर जो कंट्रीज़ हैं वो कितने हैं, ठीक है, यूएनओ के मेंबर कंट्रीज़ कितने हैं। तो इसलिए वीडियो है ना इतना ज़्यादा लंबा जाता अगर हम लोग डिटेलिंग में जाते, वो मैं आपको शुरू से ही बोलता रहा हूँ कि वीडियो लंबा चला जाएगा अगर आप डिटेलिंग में जाओगे तो, है ना। तो इसके छः पार्ट्स हैं। एक तो है जनरल असेंबली, जीएबी जिसको बोलते हैं और हिंदी में महासभा बोलते हैं। दूसरा सिक्योरिटी काउंसिल जिसको एससी बोलते हैं, ये सुरक्षा परिषद होती है। तीसरा होता है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, ठीक है, ये आर्थिक और सामाजिक परिषद होती है। चौथा होता है ट्रस्टीशिप, यानी कि प्रन्यास परिषद। ये तो समझ में भी नहीं आया होगा, बट ट्रस्टीशिप से समझ में आ गया होगा कि क्या जो है इसके अंदर किया जाता है। फिर international court of justice C J I C J है ना, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, और फिर सेक्रेटेरिएट, और जो है अपने ये छः जो है हमारे यहाँ पे ये पार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। किसके अपने ये डिटेलिंग भी दे रखी है, इसके बारे में भी हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद आप लोग यहाँ पे आओगे संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव, यानी कि इनके जो महासचिव है पहले कौन थे, आ, ये थे नॉर्वे से त्रिंगवेली, है ना। और ये कब बना था, कब नहीं बना था, कब से कब तक कौन रहा था, ये सारा विवरण यहाँ पे है। जो करंटली इनके जो अभी जो हेड हैं ये हैं हमारे एंटोनियो गुटेरस, ये जो है पुर्तगाल पोर्चुगल या पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और ये 2026 तक रहेंगे, ठीक है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2026 तक ये रहेंगे, ठीक है। और लगातार दूसरी बार इनको बनाया गया, लगातार दो या तीन बार तो, दो बार तो लगभग लगभग अभी बनाए ही जा रहे हैं। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कुछ संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र विशिष्ट अभिकरण और अन्य संस्थान। तो इसके अंदर आप लोग यहाँ पे, ये मुझे अच्छा लगा इसलिए मैंने यहाँ पे इसको इंक्लूड कर दिया है पीडीएफ के अंदर। ये सेम पीडीएफ मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर, ठीक है। जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, इसको इंग्लिश में भी याद करना पड़ेगा भाई, ठीक है। तो मैं अभी ज़्यादा टाइप नहीं कर सकता था इसके ऊपर, या इस पीडीएफ में एडिट नहीं कर सकते, आपको पता है इसका। अगर हम लोग खुद बनाते तो एडिट कर सकते हैं, या अपनी तरफ से जो भी ऐड करना हो ऐड कर सकते हैं, काटना हो काट सकते हैं, बट इसमें ऐड या काट नहीं सकते, जो बुक के ऊपर है वही लिया जा सकता है और हाईलाइट किया जा सकता है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। यह आप भी बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। तो इसकी जैसे स्थापना 1865 1865 में हुई थी। कहाँ पे है ये? जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, स्विट्ज़रलैंड के अंदर। और इसका मतलब क्या है? दूरसंचार के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग करना, जो भी मेंबर कंट्रीज़ है उनका। तो इस तरीके से हमें प्रत्येक संगठन के बारे में, जितने भी यहाँ पे जो ये ऑर्गेनाइजेशंस दे रखे हैं, इनके बारे में बड़े अच्छे तरीके से हमें पढ़ना होगा, ठीक है। ओके, इसमें है ना, जैसे ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है ये दे रखा है, इसके बारे में दे रखा है कि इसकी स्थापना द हैग में हुई थी, नीदरलैंड के अंदर, तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे छियालीस को, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की सावधि में अध्याय पाँच और सत्तर अनुच्छेद हैं। अब ये बातें मैं अगर बताने लग जाऊं यहाँ पे या इसको डिटेलिंग में पढ़ने लग जाएं तो यहाँ पे बहुत सारा टाइम हमारा कंज्यूम हो जाएगा। और यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो संगठन है ना, उनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं और फिर अपने पॉइंट्स पे चलेंगे, ठीक है। फिर मैं आपसे क्वेश्चन भी करता चलूँगा। देखो, विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन को इंग्लिश में डब्ल्यू टी ओ बोलते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी एक जनवरी, ये जनवरी भी याद रखना पड़ेगा सर, बिल्कुल याद रखना है, पूछ लेता है कई बार, 1995 में, क्योंकि यूएनओ की बॉडी है ना भाई, ठीक है। तो इसका हेडक्वार्टर जो है आपको जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। इसके सदस्य संख्या कितनी है? इसकी सदस्य संख्या 164 है, ठीक है। और एक सौ सिक्सटी, अ, वन सिक्सटी फोर्थ जो मेंबर होगा वो अफगानिस्तान रहा है। दूसरा जो है यूरोपियन संघ यानी कि यूरोपियन यूनियन, ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसके, अ, जो है करंट में, अ, जो है मेंबर कितने हैं, ये सब चीज़ें जो है हमें ध्यान रखनी होंगी। इसका हेडक्वार्टर आपको बेल्जियम ब्रुसेल्स के अंदर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद अगर जनवरी की बात करें तो 2020 में यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके जो है, आ, इससे बाहर हो गया था और अभी इसका यूके मेंबर नहीं है, ठीक है। उसके बाद और जो है चीज़ें, अ, देखते चलोगे तो तीसरे नंबर पे आ जाओगे आप लोग, यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी ई एस ए, इसकी स्थापना हुई थी 1975 में, 1975 में की गई थी इसकी स्थापना, ठीक है। और इसके 20 देश जो है इसके मेंबर कंट्रीज़ हैं और कुछ कुछ जगह पे इसका मेंबर नहीं है कनाडा, बट कनाडा भी आ जाता है कई बार इसमें, ठीक है। अगर इसके हेडक्वार्टर की हम लोग बात करने जाएं तो पेरिस फ्रांस के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। नेटो बड़ा मतलब काफ़ी समय से जो है आप इसको देख रहे होंगे न्यूज़ वगैरह में, है ना। तो ये नेटो वही नेटो है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, इसको नाटो हिंदी में बोल देते हैं, बट नेटो इसको इंग्लिश में बोल देते हैं, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? इसका फुल फॉर्म होगा the North Atlantic Treaty Organization, the North Atlantic Treaty Organizations, ठीक है। इसके जो संगठन में सदस्य कितने हैं, 32 मेंबर्स हैं। 1949, 4 अप्रैल 1949 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। इसके अंग कौन-कौन से हैं? इसकी परिषद है, इसकी प्रतिरक्षा समिति है, इसकी उप परिषद है, इसकी सैनिक समिति है। सैनिक समिति तो आप बड़े अच्छे तरीके से समझ के होंगे, पिछले कुछ समय से आप लोग रशिया यूक्रेन का देख रहे हैं, है ना, लगभग ढाई साल से, तो उसमें इसी चीज़ का ज़्यादा रोल आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद Asian Development Bank A D B, A D B, Asian Development Bank, इसकी स्थापना 1966 में हुई थी 19 दिसंबर को, और इसके थर्टी वन कंट्रीज़ इसके जो है मेंबर हैं, और इसका जो हेडक्वार्टर है ना वो फिलीपींस के मनीला में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। ओके, आगे मैं बात करूंगा यहाँ पे ओ ई सी डी की, यानी कि Organisation for Economic Cooperation Development, यानी कि आर्थिक सहयोग और विकास संगठन। देखो सर, हिंदी और इंग्लिश में ज़रूरी है क्या, थोड़ा सा देख लेना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ज़्यादातर इस तरीके की चीज़ें आपको इंग्लिश में ज़्यादा पढ़नी मैं प्रीफर करूँगा कि इंग्लिश में आपको ज़्यादा पढ़ना चाहिए। लेकिन हम हिंदी भाषी स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनको कन्फ्यूज़न की कैटेगरी में ना जाएं, तो इसलिए उनको हिंदी में भी पता होना चाहिए और इंग्लिश में भी पता होना चाहिए। और ये शॉर्ट फॉर्म्स ज़्यादातर आपको, जैसे आप द हिंदू न्यूज़पेपर देखोगे, जब भी इंग्लिश न्यूज़पेपर देखोगे आप, या हिंदी न्यूज़पेपर में भी आपको नाटो सीधा लिखा मिल जाएगा, नाटो। अब आपको इसका नहीं पता कि नाटो क्या है, क्या है क्या नहीं है, क्या ये काम करता है, कौन कौन मेंबर कंट्रीज़ हैं, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कौन इसके हेड हैं, है ना। तो इस तरीके की चीज़ें हमें पता होनी चाहिए बस, इसलिए ये हिंदी इंग्लिश का तो वैसे ही क्लैश चलता रहता है ना। ओके, तो ओ ई सी डी nineteen forty, forty eight में इसका गठन हुआ था और इसके बाद इसका जो फ्रांस में इसका पेरिस में हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलता है। थर्टी फोर मेंबर कंट्रीज़ हैं। आसियान की बात करोगे तो association of South East Asian Nations, ASEAN इसको बोलते हैं, ठीक है। इसकी स्थापना आठ अगस्त उन्नीस सौ सतासठ को, यानी कि एट्थ अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को इसकी स्थापना हुई थी, है ना। उस उस समय इसमें कितने मेंबर जो है जुड़े थे नाइन्टी सिक्सटी जो है सेवन के अंदर, इसमें जो है आपके सिक्सटी सेवन के अंदर इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड ने मिलके इसका संगठन किया था। उसके बाद आज के समय पर इसके सदस्यों की संख्या दस है, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं सार्क की, ठीक है। सार्क का फुल फॉर्म क्या होगा? सार्क का फुल फॉर्म होगा the South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल के अंदर आपको देखने को मिलता है। इसकी स्थापना नाइनटीन एटी फाइव में सेवन्थ और एट्थ दिसंबर को की गई थी, ओके। इसके मेंबर कंट्रीज़ जो है आप अगर बात करोगे तो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव, अफ़गानिस्तान, ये सब आसपास के कंट्रीज़ हैं, ठीक है, ओके। ये सब जो है इसके कंट्रीज़ आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर पूछे कि साउथ एशियन जो है एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन यानी कि सार्क का पहला सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? ये ढाका के अंदर हुआ था, बांग्लादेश में, और नाइनटीन एटी फाइव में हुआ था। ग्रुप एट यानी कि जी एट जो है इसमें मेंबर कंट्रीज़ कौन-कौन से हैं? इसकी स्थापना नाइनटीन सेवेंटी फाइव में हुई थी, कहाँ पे? फ्रांस के अंदर हुई थी। Canada, America, Britain, France, Germany, Japan, Italy और रूस जो है इसके मेंबर कंट्रीज़ हैं। पहले ये जी सेवन हुआ था, ठीक है, पहले ये जी सेवन हुआ था। लास्ट कंट्री इसमें कौन जो है ऐड हुआ था, मुझे कमेंट बॉक्स में आपने लिख के बताना है। फिर अरब लीग की बात करें तो अरब लीग इतना मुश्किल या इतना ट्रेंडिंग क्वेश्चंस में से नहीं है, टू बी ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊं तो फिर भी थोड़ा सा पता होना चाहिए कि नाइनटीन फोर्टी फाइव में काहिरा में इसका जो है हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलता है। इसकी स्थापना हुई थी, बाईस मेंबर कंट्रीज़ इसके हैं।
ओके, पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन एक ओपेक यानी कि organisation of petroleum exporting countries. Okay, 1960 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया के अंदर आपको देखने को मिलता है। इसके संस्थापक कौन थे? ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला, ठीक है। तो ये वर्तमान में इसके सदस्य जो है तेरह हैं, ठीक है। इसमें और कौन-कौन ऐड हो गए, किसको हटा दिया गया, किसको मिला दिया गया, बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस जो है एक तरीके से आपको देखने को मिलती हैं। ये आप लोग देखते रहना और ऐड करते रहना <clears throat> अपनी मेमोरी के अंदर, ठीक है। रेड क्रॉस की बात करेंगे हम लोग तो रेड क्रॉस की स्थापना 1863 यानी कि अट्ठारह में हुई थी। हेनरी ड्यूरेंट ने की थी, ये व्यक्ति थे, इन्होंने जिनेवा में की थी। जिनेवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलता है। इसको तीन बार नोबेल पीस प्राइज़ यानी कि नोबेल शांति पुरस्कार मिल चुका है, 1917 में, 1944 में, 1963 में, ठीक है। सत्रह, चौवालीस और तिरसठ में इसको शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। अगर उद्देश्य की बात करें तो युद्ध या फिर विपदा के समय पे कठिनाइयों से राहत दिलाना रेड क्रॉस का काम है, ठीक है। रेड क्रॉस डे मनाया जाता है आठ मई को, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई ये रेड क्रॉस डे, ठीक है। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसके जो संस्थापक थे ना, इसके संस्थापक जो थे ड्यूरेंट, इनका जो है जन्मदिन था, इस दिन जो है आठ मई को इनका जन्मदिन है, उस दिन इसलिए मनाया जाता है। ओके, बात करेंगे हम लोग कॉमनवेल्थ की। तो कॉमनवेल्थ जो है देखो ये ऐसी कंट्रीज़ का ग्रुप है जो आ, क्या रहे थे, आ, किसी न किसी तरीके से इंग्लैंड के जो है आ, एक तरीके से अधीन रहे हैं, उन कंट्रीज़ का ग्रुप आप कॉमनवेल्थ को बोल सकते हो, ठीक है। ओके, 1926, 1926 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको लंदन में देखने को मिलता है। कॉमनवेल्थ गेम्स भी होते हैं, है ना, हाँ, वो वही कंट्री खेलते हैं इसमें जो कभी इंग्लैंड के जो है एक तरीके से उपनिवेश रहे थे। ओके, इसमें इनके मेंबर कंट्रीज़ की अगर करंटली मैं बात करूँ तो 54 है, है ना। फिर उसके बाद नैम आता है, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सी I S इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ब्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रिक्स की अध्यक्षता भी की थी हमने अभी, ठीक है, ओके, है ना। तो ये वाली चीज़ है। 2009 में ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन ने एक नए आर्थिक विकास संगठन ब्रिक की स्थापना की थी। पहले ये ब्रिक्स नहीं होता था, ये पहले ब्रिक होता था, एस इसमें बाद में ऐड हुआ है, ठीक है, ओके। और इसका पहला शिखर सम्मेलन जो है 16 जून 2009 को रूस के शहर में हुआ था, जिसका नाम क्या है? योकेटर, योकेट, योकेट्री, योकेट्रीनबर्ग, योकेट्रीनबर्ग में हुआ था, ठीक है। ये रूस का एक शहर है। ओके, अब बाकी आप इसमें एस से बता दो मुझे कौन ऐड हुआ था, साउथ अफ्रीका ऐड हुआ था, ठीक है। ओके, इसमें और भी कंट्रीज़ ऐड होने को तैयार हैं, बट अभी के लिए थोड़ा सा कन्फ्लिक्ट, कन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये तो थोड़ा सा आप ये मान के चलो कि इस वीडियो का पंद्रह मिनट का एक इंट्रोडक्शन था। अब मैंने आपसे बहुत से क्वेश्चन करने हैं और नेक्स्ट जो चैप्टर होगा हमारा वो देशों की मुद्राएं, राजधानी, ये सब होंगे।
सीधा जो है बना दिया जाएगा उस वीडियो को, उसके ऊपर जो है कुछ ज़्यादा चीज़ें ऐड नहीं की जाएंगी, ठीक है। अब देखते हैं हम अपने इंटरनेशनल जो है हेडक्वार्टर्स, अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालयों की हम बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है। विश्व आर्थिक मंच, इसका मुख्यालय जो है आपको जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में देखने को मिलता है, ठीक है। हेडक्वार्टर वगैरह देख लो और इसके हेड देख लो, ये करता क्या है, ठीक है। ये सब चीज़ें हमें दिमाग में चीज़ें हमारे होनी चाहिए। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, अब एनवायरनमेंट वर्ड आ गया यहाँ पे, ठीक है, एनवायरनमेंट वर्ड आ गया तो एनवायरनमेंट से संबंधित ये जो है काम करता है, ठीक है। तो इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? नैरोबी में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का हेडक्वार्टर आपको स्विट्ज़रलैंड के अंदर देखने को मिलता है। अगर मैं पूछूं इसकी स्थापना कब हुई थी तो 1927 को हुई थी। भारत में बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? Sorry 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 1927 में हुई थी, इंडियन ओलंपिक जो है कमेटी की, आईओसी की, ठीक है, आईओसी की, ओके। और 1928 में बीसीसीआई की स्थापना हुई थी, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, ठीक है, ऑफ इंडिया, ओके। इस तरीके से ये थोड़ा सा दिमाग में गलत फीड हो गया था मेरे डेटा, तो ये भी ध्यान रखना। चलो ये मैं आपसे पूछ लेता हूँ, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की स्थापना कब हुई थी भाई, ये बता दो, ठीक है। यूनिसेफ बच्चों के लिए काम करता है, इसकी स्थापना जो है 1946 में हुई थी। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर द हेग नीदरलैंड्स के अंदर आपको देखने को मिलता है। WTO world trade organisation का हेडक्वार्टर आपको जिनेवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर आपको देखने को मिलता है। यूएनओ का हेडक्वार्टर आपको बताने की भी ज़रूरत नहीं है, जो है देखने को मिलता है आपको न्यूयॉर्क के अंदर, ठीक है। यूनिसेफ, यूनिसेफ का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में बताना है और इसका हेडक्वार्टर जो है आपका न्यूयॉर्क के अंदर आपको देखने को मिलेगा। यूनेस्को, यूनेस्को की जो है हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगी पेरिस के अंदर, ठीक है, ओके। ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, देख लो कितनी बार रिपीटेड क्वेश्चन है। इंटरपोल जो कि इंटरनेशनल लेवल की पुलिस एक तरीके से होती है, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर आपको फ्रांस में देखने को मिलेगा। नेटो, नेटो के बारे में हम काफ़ी जानकारी प्राप्त कर चुके हैं, थोड़ा सा पढ़ा भी था इसके बारे में। ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलता है। विपो, ठीक है, एक तो विपो का मुझे फुल फॉर्म लिख के बताना है आपने कमेंट बॉक्स में कि ये क्या है, और एक ये इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, इसका एम क्या है, ठीक है, या क्या था इसका एम बनाने का, ठीक है। और जिनेवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। आईएमओ, आईएमओ लंदन के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में आपको देखने को मिलता है, यूएसए के अंदर। और एक और संस्था है इकोनॉमी को जो मॉनिटर करती है, आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसको हिंदी में कहते हैं विश्व विश्व मुद्रा कोष, ठीक है, ओके ओके। वर्ल्ड बैंक के मुझे हेड बताइए कौन है इस समय पे, ठीक है, मुझे हेड बताना वर्ल्ड बैंक के कौन है, ओके। उसके बाद हमारे बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ विद्यालय, ये आपको टोक्यो जापान के अंदर देखने को मिलेगा। यूएनओ का मुख्यालय आपको न्यूयॉर्क सिटी में देखने को मिलता है और सार्क जो है उसका मुख्यालय आपको नेपाल काठमांडू के अंदर देखने को मिलता है, ओके, ठीक है। इसीलिए मैंने थोड़ा सा एक रिकैप करवा दिया था। उसके बाद हम लोग जल्दी जल्दी से अपने वन लाइनर्स को कंप्लीट कर सकते हैं ना। उसके बाद हम बात करते हैं एशिया के देशों में अकेला कौन सा देश जी एट में शामिल है। ये बड़ा मतलब इसको एक ट्रिकी क्वेश्चन भी बोल सकते हो और एक ऐसा क्वेश्चन है जो गलती कर सकते हैं जिसमें हम लोग, ठीक है। तो जापान है हमारा यहाँ पे जो एशिया के देशों में अकेला देश जी एट कंट्रीज़ के अंदर है। इसके बारे में हमने बात की थी कि पहले जी सेवन जो है कंट्रीज़ की स्थापना हुई थी, ठीक है। जी सेवन जो है इस ग्रुप का नाम था ग्रुप सेवन, ठीक है, जी का मतलब ग्रुप है, okay. New development bank NDB का हेडक्वार्टर आपको चीन चीन के संघाई में देखने को मिलता है। UNDP United Nation Development Programme, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी, 1965 में। एडीबी की स्थापना, एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना भी उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। W H O World Trade World Health Organization, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना स्विट्ज़रलैंड में जो है की गई थी और इसका हेडक्वार्टर भी वहाँ पे आपको स्विट्ज़रलैंड में देखने को मिलता है। मानव विकास सूचकांक, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ठीक है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एचडीआई कौन जारी करता है? यूएनडीपी जारी जो है करता है, ठीक है, ओके। उसके बाद विश्व व्यापार संगठन जो कि पहले गैट कहलाता था, गैट, उसके स्थान पे अब जो है इसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बोला जाने लगा और ये यूएनओ की एक बॉडी है या उसके अंतर्गत काम करता है और इसका हेडक्वार्टर आपको जिनेवा के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? वो नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी फाइव में हुई थी, okay. World economic outlook report किसके द्वारा जो है इंट्रोड्यूस की जाती है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। मैंने इंटरने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कहा था ना, मैंने विश्व विश्व मुद्रा कोष कहा था क्या? विश्व मुद्रा कोष कहा था आईएमएफ को, ठीक है। ये भी बोल देते हैं, अंतर्राष्ट्रीय भी बोल देते हैं, विश्व भी बोल देते हैं, ओके। भारतीय भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी, ठीक है, Security and Exchange Board of India भी इसको बोलते हैं। 1988 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। विश्व खाद्य प्रोग्राम, वर्ल्ड वर्ल्ड ईटेबल प्रोग्राम, इसका क्या है फुल फॉर्म यार, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना इसका क्या है प्रोग्राम। ई से ध्यान में नहीं आ रहा मेरे को क्या है इसका, कई बार निकल जाता है यार दिमाग से। तो इसका हेडक्वार्टर आपको डब्ल्यू ई पी का यानी कि विश्व खाद्य जो है कार्यक्रम का जो हेडक्वार्टर आपको रोम के अंदर आपको देखने को मिलता है। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, ये आपको 1985 में स्थापना इसकी देखने को मिली थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यूनिडो, यूनिडो की स्थापना जो है आ, किस वर्ष की थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो है उसकी एक बॉडी है महासभा, ठीक है, है ना, सिक्योरिटी महासभा, महासभा। तो उसके बाद सेक्रेटेरिएट है ना, तो उसके अधीन जो है ये एक संस्था आती है यूनिडो, ओके। तो इसकी स्थापना जो है महासभा ने की थी 1966 में। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, इसका हेडक्वार्टर आपको वियना ऑस्ट्रिया के अंदर देखने को मिलता है। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। आई ए ए एफ, पहले तो इसका फुल फॉर्म लिख के बताओ मुझे क्या है, फिर इसका हेडक्वार्टर मोनाको के अंदर आपको देखने को मिलेगा। डब्ल्यू टी ओ की स्थापना भाई कितनी बार रिपीट करोगे आप लोग, 19 जो है कब हुई थी, 1995 में हुई थी, कई बार निकल जाता है दिमाग से, ओके। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर आपको एम्स्टर्डम में देखने को मिलता है। ओपेक, ओपेक का हेडक्वार्टर आपको वियना में देखने को मिलता है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में आपको देखने को मिलेगा। एशियन फुटबॉल संघ, इसका मुख्यालय आपको कुआलालंपुर में देखने को मिलता है। अब मैं आपसे पूछ सकता हूँ ये कुआलालंपुर कहाँ पे पड़ता है? एक जानी मानी कंट्री है, उसका एक प्रमुख शहरों में से एक है ये कुआलालंपुर, ठीक है। फुटबॉल के लिए काफ़ी मतलब जाना जाता है इस शहर को, ठीक है, ओके, देश को भी शहर को भी। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन संघ, मतलब ये वेट लिफ्टिंग जो है international weight lifting organisation Budapest Hungary के अंदर आपको देखने को मिलती है। ये पता नहीं क्या दिया हुआ है, इसका जो है हेडक्वार्टर वियना में है, ये मुझे समझ में नहीं आया क्या था। ओके, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसका हेडक्वार्टर आपको स्विट्ज़रलैंड में देखने को मिलता है। आई ए ई ए, इसका हेडक्वार्टर आपको वियना ऑस्ट्रिया के अंदर देखने को मिलता है और इसका फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता रहे हो, ठीक है, ओके, ठीक है। कुछ दो तीन पॉइंट्स और बचते हैं, उनको भी देख लेते हैं। A I I B, A I I B, इसका हेडक्वार्टर आपको बीजिंग चाइना के अंदर देखने को मिलेगा। यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी का हेडक्वार्टर आपको टोक्यो जापान में देखने को मिलता है। United Nation University, okay, UNDP United Nation Development Programme New York USA के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। आईएमएफ का वाशिंगटन डीसी के अंदर है। International Monetary Fund, World Economic Forum का हेडक्वार्टर आपको स्विट्जरलैंड में देखने को मिलता है। एडीबी का फिलीपींस मनीला के अंदर आपको देखने को मिलता है। आईसीएएन का हेडक्वार्टर आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलता है। OECD, ये मुझे फुल फॉर्म बताओगे OECD का? इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी भी प्राप्त हम लोग कर चुके हैं वीडियो के शुरुआत में, ठीक है। पेरिस जो है फ्रांस के अंदर इसका हेडक्वार्टर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं कुछ क्वेश्चंस, इनको आप लोग देख सकते हो। और जैसे कि सार्क के कितने कंट्रीज़ हैं, नाइन कंट्रीज़ हैं, कौन कौन से हैं, ठीक है। शुरुआत कैसे हुई थी, कब बना था, कब नहीं बना था, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ओके, ये सब चीज़। अब जैसे ये क्वेश्चन हो गया, जैसे ये इस तरीके के क्वेश्चंस पूछ लेते हैं और कई बार हमें कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि कंट्रीज़ के नाम याद करने ज़रूरी है सर, उसका ये एक एग्जांपल है। जी एट का कौन सा कंट्री मेंबर नहीं है, ठीक है, तो रूस ऐसा मेंबर है जो कंट्री मेंबर नहीं है जी एट का, ओके, ठीक है ना, ओके। तो ये भी ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है हमारे लिए, ओके। तो इस तरीके से हमारा ये चैप्टर नंबर फोर्टीन कंप्लीट हो जाता है और ये पीडीएफ आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे, Skill IQ के टेलीग्राम चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट पार्ट जो है बिल्कुल सिंपल सीधा साधा पार्ट होगा जिसमें कंट्री, कैपिटल और करेंसी के बारे में बात की जाएगी। थोड़ा सा एक अलग से भी आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे हम लोग, बट इसको इसी तरीके से बनाएंगे, वन लाइनर्स को सीधा ही बनाएंगे, ठीक है। वन लाइनर्स के ऊपर हम लोग कुछ ज़्यादा डिस्कशन में नहीं जाना है हमें, ठीक है, और इसको सीधा ही बनाया जाएगा। तो thanks for watching, thank you, thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, जुड़े रहें Skill IQ के साथ, ओके।